Subscribe कीजिए YT Nation चैनल को लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
हेलो दोस्तों, YT Nation चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप तीन महीने के अंदर उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी कर सकते हैं और डेफिनेटली आप अपना सिलेक्शन ले सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको जो टिप्स बताऊंगा और जो बुक्स बताऊंगा, अगर उन्हें आप फॉलो करते हैं तो आप निश्चित रूप से अपना सिलेक्शन उत्तर प्रदेश पुलिस में पा सकते हो। बाकायदा दोस्तों यहाँ पर उसके लिए शर्त ये होगी कि आपको उसके लिए मेहनत भी करनी होगी। तो दोस्तों आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि आप हमारे मोटिवेशन के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप वीडियो की भावनाओं में इतना खो जाते हैं कि वीडियो को लाइक करना ही भूल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि कैसे आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है और किन बुक्स का आपको यहाँ पर यूज़ करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर जर्नल हिंदी की। दोस्तों जर्नल हिंदी उत्तर प्रदेश पुलिस का एक ऐसा पोर्शन होता है जो आपको पूरे में से पूरे नंबर देता है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आपको हिंदी की प्रिपरेशन कैसे करनी है और किस बुक का आपको यहाँ पर इस्तेमाल करना है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको जो बुक रेकमेंड करना चाहूँगा वो आपको यहाँ पर, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, वो है सामान्य हिंदी, जो कि यहाँ पर दीपिका मलिक द्वारा लिखी गई है। दोस्तों इस बुक को मैं इसलिए रेकमेंड कर रहा हूँ क्योंकि मैंने अपनी भर्ती के दौरान इसी बुक को पढ़ा था और जितना इसमें डाटा है दोस्तों वो लगभग लगभग एग्ज़ाम में आया था। हालांकि दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ डाटा एक्स्ट्रा पढ़ना होगा जो कि आप किसी भी टेंथ क्लास की बुक से पढ़ सकते हैं, जो कि हिंदी की होनी चाहिए। तो दोस्तों आपको यहाँ पर पढ़ना कैसे है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो जैसा कि आपका हिंदी का कोई चैप्टर है, आपको उसे एक दिन में एक टॉपिक को करना है और दोस्तों उसकी प्रैक्टिस के लिए आपको एक प्रैक्टिस सेट लेना है जो कि इसी बुक के नाम से एक मार्केट में अवेलेबल है। तो आप उस प्रैक्टिस सेट को खरीदिए और एक चैप्टर को कीजिए, देन उसके बाद उस प्रैक्टिस सेट को सोल्व कीजिए जो चैप्टर आपने उस दिन किया है। तो इस तरह से आपको अपनी हिंदी की प्रिपरेशन करनी है। और दोस्तों जितना भी इसमें डाटा है बहुत अच्छा है और पूरा पूरा एग्ज़ाम में यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसलिए मैं दोस्तों आपको सामान्य हिंदी दीपिका मलिक द्वारा लिखी गई इस पुस्तक को यहाँ पर रेकमेंड करना चाहूँगा। तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं हमारे दूसरे उस सब्जेक्ट के बारे में जो आपको पूरे में से पूरे मार्क्स यहाँ पर दिलाता है। तो दोस्तों हमारा दूसरा सब्जेक्ट जो होता है वो है आपका मैथ्स। तो दोस्तों अगर आप मैथ्स में पूरे में से पूरे नंबर लाना चाहते हैं तो उसके लिए मैं जो आपको यहाँ पर बुक रेकमेंड करने वाला हूँ दोस्तों वो है आपकी एस डी यादव। हालांकि दोस्तों आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश पुलिस के जितने भी एग्ज़ाम हो चुके हैं उन सभी में एस डी यादव का यहाँ पर जो बेसिक्स डाटा होता है दोस्तों वही आपको देखने को मिलेगा। तो आपने 2018 का जो एग्ज़ाम पेपर देखा होगा उसमें जो L C M H C F है वो भी इसी बुक से दोस्तों कॉपी करके रख दिया गया था।
तो अगर आप मैथ्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, स्पेशली आप अगर उत्तर प्रदेश के लिए यहाँ पर प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर एस डी यादव बुक का इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों दूसरी बुक जो मैं आपको यहाँ पर रेकमेंड करना चाहूँगा वो होगी आपकी आर एस अग्रवाल, क्योंकि दोस्तों जो एस डी यादव का डाटा है वो भी लगभग दोनों का सेम मिलता जुलता है। हालांकि एस डी यादव का जो डाटा है उसके पूछे जाने के यहाँ पर ज़्यादा चांसेस होते हैं, लेकिन अगर आप आर एस अग्रवाल भी निकालते हैं तो दोस्तों आपका मैथ्स बहुत अच्छा हो जाएगा और आपको एग्ज़ाम में उसी में से क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। तो अब आपको यहाँ पर प्रिपरेशन कैसे करनी है दोस्तों, उसके लिए भी यहाँ पर प्रिपरेशन के लिए आपको यहाँ पर वही फंडा यूज़ करना है। आपको एक चैप्टर करना है, देन उसको आपको एक यहाँ पर एक्सरसाइज लेनी है और उस एक्सरसाइज को कंप्लीट करना है। उसके लिए आप अगर क्वेश्चंस ज़्यादा हैं तो आप एक दो दिन का टाइम ले सकते हैं, तीन दिन से ज़्यादा टाइम आपको नहीं लेना है। आपको दो दिन के अंदर एक चैप्टर को कंप्लीट करना है। तो इस तरह से आपको अपनी मैथ्स की प्रिपरेशन करनी है। तो दोस्तों अब हम बात कर लेते हैं अपने तीसरे नंबर के टॉपिक पर, जो कि है आपका रीजनिंग। तो अगर आप दोस्तों रीजनिंग की यहाँ पर अच्छे से प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो जो मैंने बुक आपको तो जो मैंने आपको यहाँ पर बुक स्क्रीन पर दिखाई है, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये लूसेंट की वर्बल रीजनिंग बुक है। अगर आप इससे प्रिपरेशन करते हैं और इसकी प्रैक्टिस करते हैं तो आपकी रीजनिंग बहुत अच्छी हो जाएगी। हालांकि दोस्तों रीजनिंग के लिए यहाँ पर कोई स्पेशली डाटा तो नहीं होता कि वो आपको वही देखने को मिल जाए। तो अगर आप रीजनिंग की प्रैक्टिस में हैं और डेली यहाँ पर उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं तो दोस्तों आप रीजनिंग में पूरे में से पूरे मार्क्स ला सकते हो। हालांकि दोस्तों आप सभी को पता होता है कि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो टफ होते हैं और लगभग किसी कैंडिडेट द्वारा ही किए जाते हैं, तो उन क्वेश्चनों को आपको स्किप करना है और आपको उन पर बिल्कुल ध्यान नहीं देना है। जो क्वेश्चंस आपको पहले आते हैं दोस्तों उन्हीं क्वेश्चन को आपको करना है। तो रीजनिंग के लिए मैंने जो यहाँ पर बुक रेकमेंड की है वो दोस्तों आपकी लूसेंट वर्बल रीजनिंग है। और दोस्तों जो बुक आपको अच्छी लगती हो आप उसके अकॉर्डिंग अपनी रीजनिंग को कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक पर, जो कि है हमारा जीएस और करंट अफेयर। तो दोस्तों जीएस और करंट अफेयर को लेकर कैंडिडेट्स का यही क्वेश्चन रहता है कि हम जीएस और करंट अफेयर की कैसे तैयारी कर सकते हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको अपनी जीएस और करंट अफेयर की प्रिपरेशन करनी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोस्तों आपकी करंट अफेयर के बारे में। तो अगर आप करंट अफेयर याद करना चाहते हैं तो उसके तो उसका सबसे अच्छा तरीका ये होता है कि आप कोई भी यूट्यूब चैनल ले लीजिए जो आपको अच्छा लगे, जहाँ पर लगे कि आपको यहाँ पर करंट अफेयर अच्छा पढ़ाया जा रहा है। तो जैसे ही वो डेली आपके लिए वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको करना क्या है, डेली आपको यहाँ पर जो भी वीडियो प्रोवाइड की जाती है उसका डाटा आपको एक नोट्स की तरह प्रिपेयर करना है और उसको डेली डे बाय डे आपको रिवाइज़ करना है। तो दोस्तों अगर आप ऐसा करते रहोगे तो आपके यहाँ पर जो करंट अफेयर का डाटा है वो डे बाय डे याद होना शुरू हो जाएगा और आपको एक बार में ही ज़्यादा डाटा याद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए मैं आप लोगों को यही कह रहा हूँ कि कोई चैनल पकड़िए और जो भी डाटा आपको लिखाया जा रहा है, जो मतलब जो आपको डेली वीडियो में प्रोवाइड कराया जा रहा है, उस डाटा को आपको एक नोट्स की तरह प्रिपेयर करना है और आपको अगर लगे कि ये क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आपको उसको हाईलाइटर से हाईलाइट कर देना है। देन एग्जाम टाइम पर दोस्तों उन क्वेश्चंस को आपको अच्छे से प्रिपेयर करके जाना है जो क्वेश्चंस आपने हाईलाइट किए हैं। तो इस तरह से आप अपनी जो करंट अफेयर की प्रिपरेशन है वो कर सकते हैं। तो अब हम बात करेंगे दोस्तों आपको जीएस यानी जीके की प्रिपरेशन कैसे करनी है। तो जीके की प्रिपरेशन के लिए दोस्तों मैं आपको एक ही बुक रेकमेंड करना चाहूँगा दोस्तों, वो है आपकी लूसेंट। तो आपने देखा होगा कि जो उत्तर प्रदेश पुलिस का यहाँ पर एग्ज़ाम होता है, जितना भी डाटा है वो सारा इसी से पूछा जाता है। इससे बाहर दोस्तों आपको यहाँ पर एक भी क्वेश्चन देखने को नहीं मिलता है। तो इसलिए अगर आप जीके की प्रिपरेशन करना चाहते हैं खासतौर पर उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए, तो मैं आप लोगों को यहाँ पर दोस्तों सामान्य ज्ञान लूसेंट ही रेकमेंड करूँगा। ये सबसे अच्छी बुक है खासतौर पर आपके उत्तर प्रदेश पुलिस एग्ज़ाम के लिए। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश से रिलेटेड डाटा के बारे में। तो अगर आप उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए यहाँ पर डाटा पढ़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप कोई भी बुक का इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि अलग-अलग जगह पर अलग-अलग प्रकाशन होता है और तो उत्तर प्रदेश के डाटा के लिए जो मैंने उस टाइम पर बुक पढ़ी थी उसका नाम मुझे याद नहीं है, लेकिन आपके यहाँ पर जो भी यहाँ पर अच्छा प्रकाशन हो आप उस बुक को वहाँ पर ख़रीद सकते हैं और उत्तर प्रदेश के डाटा को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको अपनी उत्तर प्रदेश पुलिस के लिए यहाँ पर प्रिपरेशन करनी है। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आपको जब आपका एग्ज़ाम आने वाला होगा तो आपको करना क्या है। तो सपोज़ कीजिए आपकी एग्ज़ाम की डेट आ जाती है और उसके लिए आपको यहाँ पर 20 से 30 दिन मिल जाते हैं। तो आपको करना क्या है दोस्तों, आपको एक प्रैक्टिस सेट लेना है, जो अच्छा भी, जो भी आपको अच्छा लगे उस प्रैक्टिस सेट को आपको मार्केट से ख़रीद लेना है। सपोज़ कीजिए आपका एग्ज़ाम 120 मिनट यानी कि 2 घंटे का होता है, तो, तो दोस्तों आपको एक प्रैक्टिस सेट लेना है और उसको 100 मिनट में आपको यहाँ पर कंप्लीट करना है। और दोस्तों यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यही होगी कि आपको उस दौरान बिल्कुल भी कहीं नहीं जाना है, इधर उधर ध्यान नहीं देना है। अगर आपने एक अगर आपने 100 मिनट का टाइम लगाया है तो आपको 100 मिनट वहीं पर बैठे रहना है, एकदम जमकर वहीं पर आपको अपने प्रैक्टिस सेट पर ध्यान देना है। आपको पानी वानी पीना हो तो असुविधा के लिए आप पहले से ही अपने पास पानी की बोतल वगैरह रख सकते हैं। तो इस तरह से आपको एंड का जो आपका टाइम होगा उसमें आपको प्रैक्टिस सेट सोल्व करना है और, और किसी तरह का आपको यहाँ पर नया डाटा नहीं पढ़ना है। और अगर आप पढ़ सकते हैं तो दोस्तों आप नया डाटा को भी पढ़ सकते हैं। तो अगर आप प्रैक्टिस सेट पर ज़्यादा ध्यान दोगे तो आपको एग्ज़ाम, एग्ज़ाम टाइम के दौरान आपको पूरा टाइम मिलेगा और आपका एग्ज़ाम अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आपको उत्तर प्रदेश पुलिस की प्रिपरेशन करनी है। और अगर दोस्तों आप इन टिप्स को फॉलो करते हैं और इन बुक्स को फॉलो करते हैं तो आप डेफिनेटली उत्तर प्रदेश पुलिस में सिलेक्शन ले सकते हो और आप अपना एग्ज़ाम क्वालिफाई कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। और दोस्तों अगर आपका अभी भी कोई क्वेश्चन है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, मैं आपको उसके बारे में ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।